सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक और फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे NBCC इंडिया लिमिटेड को लेकर। आप लोग देखोगे NBCC इंडिया लिमिटेड एक कंस्ट्रक्शन सेक्टर की कंपनी है और एक बड़ी खबर आते हुए नजर आई है, अभी अभी खबर आई है, उसका असर कैसा रहेगा कल के दिन स्टॉक के ऊपर चर्चा करेंगे। साथ में आप लोग देखोगे इस शेयर में जो आज फिर से हमें ना एक से डेढ़ परसेंट के करीब करेक्शन देखने को मिली है, जबकि प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान सैटरडे के दिन भी स्टॉक पॉजिटिव था, उससे पहले भी स्टॉक में तेजी बनी थी। लेकिन अब हम डिस्कस करेंगे, सबसे पहले खबर आई है वो, उसके बाद डिस्कस करेंगे इसके अंदर फ्रेश एंट्री का जो लेवल है वो क्या रहने वाला है, क्या आगे स्टॉक में करेक्शन बनेगी या फिर तेजी स्टॉक में बनते हुए नजर आ सकती है, और जो ये मार्च का महीना है यह जो है या फिर अप्रैल है, क्या इनके ये जो दो महीने हैं इसमें क्या आप एक बिग फॉल बन सकता है मार्केट के अंदर? ऐसे भी बहुत से भाई हैं जो अनुमान लगा रहे हैं कि मार्केट 20% क्रैश होगा, मार्केट 30% क्रैश होगा। देखो भाई, इतना बड़ा करेक्शन नहीं होगा मार्केट में, अगर होगी भी ना करेक्शन तो 5-4% लास्ट है, ठीक है, इससे बड़ा फॉल नहीं आने वाला मार्केट में, ठीक है। अगर इससे बड़ा फॉल आएगा, एक तो कमेंट आया कि 50% मार्केट टूटेगा, क्या भाई 50% मार्केट टूट अगर जाता है तो इंडिया के अंदर कैसा माहौल बनेगा, आपने सोचा है कभी? तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले खबर क्या ही है, उसके बाद डिस्कस करेंगे भी कहाँ से फ्रेश एंट्री के माहौल बनते हैं, क्या जो ये करंट प्राइस है यहाँ पर खरीदारी होनी चाहिए। और बहुत से भाई बोल रहे हैं कि आपने इस शेयर में फंसवा दिया भाई। देखो सबसे पहली बात तो ये, हमारी जो एग्जिटिंग थी इससे प्रॉफिट बुकिंग हुआ था 170 के आसपास, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखोगे हमारा सिर्फ और सिर्फ ऊपर के भाव से मैंने क्या बोला, या तो अपना कैपिटल सेव कर लो या फिर अपना प्रॉफिट से बुक कर लो, ये बोला था आपको, ठीक है। और जिस भी भाई ने 170 के आसपास वहां से कैपिटल सेव किया है, उसके बाद मैंने बोला नीचे के भाव में जब स्टॉक आया 130 की रेंज में आ गया था, 130 के नीचे में निकला, वहां पर मैंने आपको एक ही बात बोली, थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दो भाई, एकदम से पैसा लगाना नहीं है क्योंकि मार्केट आगे चलकर बहुत ज़्यादा वोलेटाइल करेगा। अभी टाइम मार्केट बिल्कुल जो ना पब्लिक को रुला रहना है, तो तेजी बन रही है मार्केट में, ना गिरावट हो रही है, बस साइडवेज चल रहा है। तो यहाँ पर समझदारी के साथ काम लेना है। तो जो भी भाई ये बोला मैंने फंसवा दिया, तो भाई देखो नीचे के भाव में एकदम से पैसा लगाने के लिए मैंने बिल्कुल मना किया था, एकदम से पैसा नहीं लगाना है इस मार्केट में, आपको टुकड़ों में इन्वेस्ट करना है। अगर आप लोग पूरी वीडियो नहीं देखते हो, पूरी चीज़ें नहीं समझोगे तो गलती आपकी है ना कि किसी और की, ठीक है। तो पहले कंप्लीट देखा करो, समझा करो क्या है क्या नहीं, उसके बाद डिसीजन लिया करो। तो चलिए एक बार देख लेते हैं सबसे पहले जो खबर आई अभी अभी वो क्या है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी कंपनी ने अभी अभी ये नोटिस पब्लिश किया है और इस नोटिस के माध्यम से कंपनी ने बताया है कि इसको एक और वर्क ऑर्डर रिसीव जो अभी रिसीव हुआ है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो अभी work order received by HSCC India limited wholly owned subsidiary company of NBCC. तो आप लोग देखोगे होली आउंड सब्सिडरी कंपनी अभी है, ठीक है, HSCCC जो कंपनी है जिसको ऑर्डर मिला है ना, ये किसकी सब्सिडरी कंपनी है? NBCC की। तो इसको ये ऑर्डर मिला है और ऑर्डर के बारे में डिटेल जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, किसके लिए मिला है, अभी क्या काम है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद कौन क्लाइंट है जिसने ऑर्डर दिया है, तो क्लाइंट कौन है? PGIMER, ठीक है। और जो वैल्यू रहने वाली, कॉस्ट रहने वाली इस ऑर्डर की, वो यहाँ पर देखने मिले 92 करोड़। तो ये टोटल प्रोजेक्ट कंपनी मिला 92 करोड़ का ऑर्डर पर ऑर्डर कंपनी लगातार विन कर रही है, ऑर्डर बुक लगातार मजबूत हो रही है। इसलिए शॉर्ट टर्म वाले देखो भाई, अभी के टाइम जो मौका है, ठीक है, लॉन्ग टर्म वालों के लिए, शॉर्ट टर्म वाले वो थोड़ा सा संभल के रही है अभी के टाइम, ठीक है। तो ये खबर है, चलिए अब जानते हैं डिटेल में आखिरकार इसका इंपैक्ट कल के दिन स्टॉक के ऊपर कैसा रहेगा। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी डाटा वगैरह कैसा रहा है। एक सौ चौंतीस पचास प्रीवियस क्लोजिंग, ओपन हुआ एक सौ चौंतीस पचानवे, एक सौ पैंतीस पच्चीस का हाई, स्टॉक में तेजी के साथ ओपनिंग, फिर तेजी बनी, लेकिन उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक में करेक्शन 132 तक नीचे में एक सौ बत्तीस पैंतीस के आसपास इसकी क्लोजिंग हुई है। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर आप लोग देखोगे दस हज़ार पाँच सौ नब्बे क्वान्टिटी का एक सेल ऑर्डर है, नेगेटिव। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हो अभी गिरावट के अंदर 46.41, यानी कि डिलीवरी जो है अभी जमकर खरीदारी की जा रही है। हमें डिलीवरी काफ़ी अच्छी उठ रही है गिरावट में, साढ़े छियालीस परसेंट के करीब डिलीवरी उठी है। जो खबर आई है वो भी पॉजिटिव है। तो चलिए अब देखते हैं इसका चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी स्टॉक में हमें ऊपर के भाव से हल्की फुल्की करेक्शन, तेजी गिरावट, तेजी गिरावट, ये माहौल बनते हुए नजर आ रहा है ना। तो इसको लेकर परेशान होना, यहाँ पर आप लोग एक बिग फॉल स्टॉक में बना, ठीक है, मार्केट में फॉल की वजह से, तो यहाँ से स्टॉक में फिर से रिकवरी आई है। रिकवरी के बाद आप लोग देखोगे स्टॉक ऊपर में एक सौ पैंतालीस छियालीस के आसपास पहुंचा था ना ऊपर में, फिर वहां से प्रॉफिट बुकिंग और स्टॉक में फिर से करेक्शन। अभी के टाइम आप लोग देखोगे यहाँ से अगर स्टॉक में करेक्शन आती है तो ये शेयर नीचे में आ सकता है अभी 120 के आसपास, ठीक है, जो कि स्ट्रांगली बाय के लिए जो अभी ऑप्शन खुल जाते हैं इस लेवल के आसपास। जैसे यहाँ पर सपोर्ट लिया उसी प्रकार से स्टॉक में फिर से यहाँ से रिवर्सल आने के संकेत और 150 तक के मूव ऊपर में बन सकते हैं फिर से। तो यहाँ पर पहला जो एंट्री का लेवल रहेगा 120 और सेकंड रहेगा 110। अगर ये लेवल स्टॉक यहाँ पर आपको दिखाते हैं 120 110 के आसपास आते हुए नजर आए नीचे में, तो स्ट्रांगली बाय जोन ओपन हो जाता है फिर तो भाई, ठीक है। तो यहाँ से घबराना नहीं है, जो भाई लॉन्ग टर्म के लिए चल रहा है, नीचे ऊपर के भाव से खरीदारी हो गई ना, घबराओ मत, डरो मत, होल्ड करना पड़ेगा, पेशेंस रखना पड़ेगा, बस ये आपके अंदर काबिलियत होनी चाहिए। और नीचे के भाव में अगर स्टॉक आपको मिल रहा है, एकदम पैसा कहीं पर नहीं डालना, ठीक है, थोड़े थोड़े शेयर अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते रहिए। ऐसा नहीं है कि भाई यहाँ से खरीदा तो यहाँ पर आपको एवरेज ही करना है, यहाँ पर आपको एवरेज ही करना है, नहीं भाई, पाँच पाँच दस दस शेयर ऐड करते रहिए हर गिरावट के अंदर, सिंपल सी बात है। अगर आपने यहाँ से दो सौ शेयर इसके ले लिए, पाँच सौ शेयर कंपनी के उठा लिए ऊपर के भाव से, बहुत से ऐसे भाई जो हज़ार हज़ार शेयर उठाकर बैठा हुआ है, ठीक है, और वो भी ऐसे ही हाई प्राइस है, जो साठ सत्तर के भाव में, तो उनको पैनिक नहीं होना है भाई।
आपके पास एवरेज करने के लिए पैसा होना चाहिए। थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत आप लोग खरीदारी करते रहिए, ऐसा नहीं कि एकदम से सारा एवरेज इसी प्राइस पर होना चाहिए, उसके नीचे भी स्टॉक जा सकते हैं। इसलिए दस दस बीस बीस जो आपसे हो अपनी कैपेसिटी के हिसाब से थोड़ा थोड़ा ऐड करते रहिए, बेस्ट है। आगे आपकी मर्जी। And thank you for watching the video.